बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, आप देख रहे हैं property locator यूट्यूब चैनल। आज मैं आपके लिए DHA Phase 6 Lahore में एक कनाल का घर लेकर आया हूँ, जिसे बहुत ही खूबसूरती से 6 बेडरूम्स के साथ डिज़ाइन किया गया है विद बेसमेंट। ग्राउंड फ्लोर पे 2 बेडरूम्स, बेसमेंट में एक बेडरूम और उसके साथ अटैच वॉशरूम और स्टोर रूम और एक बहुत बड़े हॉल को डिज़ाइन किया गया है, जबकि फर्स्ट फ्लोर पे 3 बेडरूम्स को डिज़ाइन किया गया है। वीडियो देखने वालों से रिक्वेस्ट है वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा, क्योंकि वीडियो के दौरान ही मैं पूरे घर की डिटेल्स और फिर उसके बाद प्राइस शेयर करूंगा। बहुत ही खूबसूरत बना हुआ ये घर है। इस घर के बारे में मैं आपको बताता चलूँ कि इसको जो कवर्ड एरिया है वो 7500 स्क्वायर फीट है टोटल, और ग्राउंड फ्लोर पे 2930 स्क्वायर फीट एरिया को कवर किया गया है, जबकि फर्स्ट फ्लोर का जो स्क्वायर फीट एरिया है उसका टोटल एरिया 2200 स्क्वायर फीट है। नॉर्मली 2050 स्क्वायर फीट एरिया होता है, चूँकि 150 स्क्वायर फीट ज़्यादा यूज़ किया गया है इसलिए DHA को उसकी प्लेंटी भी पे की जा चुकी है और काफ़ी ज़्यादा एरिया को माशाल्लाह बहुत ही खूबसूरती से यूटिलाइज़ किया गया है। अब बढ़ते हैं घर के ओवरव्यू की जानिब, लेकिन उससे पहले मैं आपको इस घर की सराउंडिंग्स दिखा देता हूँ। इस घर का सबसे पहला और खूबसूरत फीचर यह है कि ये 150 फुट पर बना हुआ घर है। ये इसकी सराउंडिंग्स हैं, ये आप मेरी बैक पे देख सकते हैं। 150 फुट का बड़ा रोड है। ये इसकी सराउंडिंग्स और बहुत ही खूबसूरत इसका माशाल्लाह फ्रंट एलिवेशन है। कंप्लीट यहाँ पे केल और SMC tiles का यूज़ किया गया है। यह इस घर के बाहर का आउटर लॉन एरिया और ये कार रैंप है जहाँ पे कंप्लीट तुर्किश टाइल्स का यूज़ किया गया है। ये इसके मेन गेट का डिज़ाइन। पूरे घर में रिमोट कंट्रोल, टच पैनल और इलेक्ट्रिक लाइट सेंसर्स को भी इंस्टॉल किया गया जो कि इंग्लैंड से इंपोर्ट किए गए हैं। ये इस घर का कार पोर्च है जहाँ पे 2 से 3 बड़ी गाड़ियाँ बहुत ईजिली पार्क की जा सकती हैं। और घर में एंटर होते ही लेफ्ट साइड पे बहुत ही खूबसूरती से डिज़ाइन किया हुआ लॉन एरिया। ये पोर्च का सीलिंग डिज़ाइन देख लें। और यहाँ से इस घर की मेन एंट्रेंस है, कम्प्लीटली कीलेस एंट्री है। सबसे पहले मैं आपको इस घर का जो मेन डोर है उसका ये डिज़ाइन दिखा देता हूँ और ये यहाँ से मैं आपको दिखा देता हूँ इसका सिक्योरिटी सिस्टम आप देख सकते हैं। कोड एंटर करते ही आप इस घर की एक्सेस ले सकते हैं। घर में एंटर होते ही काफ़ी बड़ा यहाँ पर रिसेप्शन एरिया आपको मिल जाता है।
ये खूबसूरत सी डबल हाइटेड लॉबी है, वो मैं बाद में आपको विजिट करवाता हूँ। आप इस घर में जैसे एंटर होते हैं वेरी लेफ्ट साइड पे यहाँ पे आप देख सकते हैं पार्टीशन करके डोर को डिज़ाइन किया गया है। एक और चीज़ मैं बताता चलूँ कि पूरे घर में महावनी वुड का यूज़ किया गया है और इस डोर को बनाने के लिए भी महावनी वुड और उसके साथ ग्लास का यूज़ किया गया है। आप यहाँ से ड्राइंग और डाइनिंग की एक्सेस ले सकते हैं। एंटर होकर आप लेफ्ट साइड पे देखेंगे ड्राइंग रूम का सामने बहुत ही खूबसूरत व्यू देख सकते हैं आप बाहर के लॉन का। UPVC की डिज़ाइन की हुई ये विंडोज़ हैं और ये इस ड्राइंग रूम की मीडिया वॉल है। नीचे फायर किट को भी डिज़ाइन कर दिया गया है। ये खूबसूरत सा सीलिंग डिज़ाइन, ड्राइंग और डाइनिंग एरिया को कंबाइन रखा गया। फ्लोरिंग यहाँ पे कंप्लीट वुडन की की गई है। यहाँ वॉल पे और सामने आप देख सकते हैं हायर कंपनी का रिवर्सिबल DC inverter ACs को भी इंस्टॉल किया गया है। बहुत ही खूबसूरत सा यहाँ पे वॉल डिज़ाइन। और ये भी देख लें आप, यहाँ पे भी वेंटिलेशन के लिए UPVC की विंडोज़ को डिज़ाइन किया गया, जबकि डाइनिंग एरिया के साथ इधर पार्टीशन करके डोर को डिज़ाइन किया गया, जिसके आगे ग्राउंड फ्लोर का सिटिंग लाउंज आ जाता है। ड्राइंग और डाइनिंग के लिए यहाँ पे एक ही एक्सेस को रखा गया है, जबकि दूसरी एक्सेस आप वहाँ सामने से ले सकते हैं। फर्दर राइट साइड से आप देखें तो अपना कार पोर्च का व्यू भी देख सकते हैं। और थोड़ा सा और आगे आके यहाँ राइट साइड पे पाउडर रूम को डिज़ाइन किया गया है। ये पाउडर रूम है जिसमें बिल्कुल सामने केल कंपनी का वॉल फिटेड कमोड और यहाँ लेफ्ट साइड पे इलेक्ट्रिक मिरर है और इसके नीचे बहुत ही खूबसूरत सी वैनिटी है। जैसा कि मैं बता चुका हूँ कि remote control touch panel install है पूरे घर में। बहुत ही खूबसूरती से बनाई गई पेंटिंग माशाल्लाह। और इधर से घर के ग्राउंड फ्लोर के फर्दर प्लान की एक्सेस है। ये ग्राउंड फ्लोर का सिटिंग लाउंज है। ये सीलिंग डिज़ाइन, बिल्कुल सामने अगेन UPVC की स्लाइडिंग विंडोज़ हैं ओपन एयर की वेंटिलेशन के लिए। और ये मीडिया वॉल है।
और लाउंज के बिल्कुल सामने यहाँ पर आप देख सकते हैं कि किचन की एक्सेस के लिए रास्ते को डिज़ाइन किया गया है। इस किचन को कंप्लीट वाइट थीम दी गई है। ये इसका सीलिंग डिज़ाइन देख लें और ये स्लैब है, कैबिनेट्स, बिल्कुल सामने वॉश बेसिन, ऊपर आप देख सकते हैं विंडो ओपन एयर की वेंटिलेशन के लिए। यहाँ पे बर्नर है और उसके ऊपर किचन हुड। फर्दर इस किचन में एंटर हो गया, लेफ्ट साइड पे हायर कंपनी का 2 डोर रेफ्रिजरेटर और उसके राइट साइड पे इलेक्ट्रिक और माइक्रोवेव ओवन आप देख सकते हैं। और यहाँ से राइट साइड पे सर्विस किचन को डिज़ाइन किया गया। सर्विस किचन को बनाने के लिए भी काफ़ी ज़्यादा स्पेस का यूज़ किया गया। स्पेशियस सा ये सर्विस किचन है। ये यूवी शीट का टेक्सचर है। अगेन यहाँ पे आप देख सकते हैं किचन हुड और बर्नर, ये वॉश बेसिन, और इधर से आप अपने गैलरी एरिया से एक्सेस ले सकते हैं किचन की। ये इसका डोर डिज़ाइन भी देख लें। एक और चीज़ मैं आपको यहाँ दिखा देता हूँ, यहाँ पे भी शेल्फ को बनाया गया है। और किचन से बाहर आके राइट साइड पे मास्टर बेडरूम है, जबकि लेफ्ट साइड पे ग्राउंड फ्लोर के बेडरूम नंबर 2 को विजिट करवाया गया। पहले मैं आपको ये विजिट करवा देता हूँ। ये इस बेडरूम का सीलिंग डिज़ाइन। आप जैसे इस बेडरूम में एंटर होते हैं, लेफ्ट साइड पे बेड वॉल को डिज़ाइन किया गया, जहाँ पे कम्प्लीटली इंपोर्टेड वॉलपेपर की फिक्सिंग है। और ये है इसकी मीडिया वॉल, बहुत ही एलिगेंट और ख़ूबसूरत सी।
और ये अटैच्ड वॉशरूम है। ये इस वॉशरूम का सीलिंग डिज़ाइन, जबकि इस वॉशरूम में आप जैसे एंटर होते हैं राइट साइड पे केल कंपनी का वॉल फिटेड कमोड है। यहाँ सामने वैनिटी है और उसके ऊपर इलेक्ट्रिक मिरर, और उसकी बैक साइड पे यहाँ पे शावर एरिया को डिज़ाइन किया गया है। रेन शावर ऊपर आप देख सकते हैं और यहाँ पे ऊपर एग्जॉस्ट फैन। जबकि इस वॉशरूम में एंटर होकर लेफ्ट साइड पे वार्डरोब को डिज़ाइन किया गया है। ये वॉल डिज़ाइनिंग भी देख लें। ये दोनों बेडरूम्स की सेंटर की वॉल है और ये है ग्राउंड फ्लोर का मास्टर बेडरूम। ये इसका डोर डिज़ाइन, ये सीलिंग डिज़ाइन मास्टर बेडरूम का बहुत ही एलिगेंट और ख़ूबसूरत सी बनाई गई बेड वॉल है। यहाँ पे भी विंडोज़ को डिज़ाइन किया गया है और बेड वॉल की आप देख सकते हैं लेफ़्ट साइड पे भी विंडो को डिज़ाइन किया गया है। ये मीडिया वॉल और मीडिया वॉल की राइट साइड पे ही अटैच्ड वॉशरूम को डिज़ाइन किया गया है। जैसा कि मैंने आपको बताया कि लाइट सेंसर पूरे घर में इंस्टॉल किए गए हैं। आप जैसे ही वॉशरूम को एंटर करते हैं ऑटोमेटिक लाइट्स ऑन हो जाती हैं। आप इस वॉशरूम में जैसे एंटर होते हैं बिल्कुल सामने यहाँ पे केल कंपनी का वॉल फिटेड कमोड है, उसके बिल्कुल साथ ये शॉवर एरिया है और ये भी देख सकते हैं आप, यहाँ पे वार्डरोब को डिज़ाइन किया गया और इधर सामने भी वार्डरोब्स, जबकि बिल्कुल सामने बहुत ही खूबसूरती से बनाई गई ये वैनिटी है और उसके ऊपर मिरर।
तो व्यूवर्स, इसी के साथ इस घर के ग्राउंड फ्लोर का ओवरव्यू कंप्लीट होता है। अब मैं आपको लेके चलता हूँ इस घर के फर्स्ट फ्लोर के प्लान की जानिब। आप इस घर में जैसे एंटर होते हैं, थोड़ा सा आगे आके राइट साइड पे स्टेयर केस को डिज़ाइन किया गया है। ये स्टेयर केस है जहाँ पे वुड कोटिंग अगेन मुहावनी वुड की है और ये रेलिंग डिज़ाइन है जिसको ग्लास और मुहावनी वुड के कम्बिनेशन से डिज़ाइन किया गया है। एक बार यहाँ से भी मैं आपको व्यू दिखा देता हूँ। ये शैंडिलियर, आप स्टेयर केस से जैसे ऊपर आते हैं, ऊपर आके यहाँ राइट साइड पे फर्स्ट फ्लोर के प्लान को डिज़ाइन किया गया है। ये फर्स्ट फ्लोर का सिटिंग लाउंज है, सीलिंग डिज़ाइन, और ये है मीडिया वॉल, बहुत ही खूबसूरती से बनाई गई। राइट साइड पे फायर किट भी देख सकते हैं आप, ये इलेक्ट्रिक फायर किट है। और इस मीडिया वॉल की बैक साइड पे ही फर्स्ट फ्लोर का बेडरूम नंबर 1 है। ये सीलिंग डिज़ाइन इस बेडरूम का और ये टच पैनल, बहुत ही खूबसूरती से बनाई गई बेड वॉल। और इधर सामने से आप अपने फ्रंट टेरेस की एक्सेस ले सकते हैं। सामने आप देख सकते हैं 150 फुट का चौड़ा रोड है। और ये एलिगेंट सी मीडिया वॉल इस बेडरूम की। मीडिया वॉल की राइट साइड पे ही अटैच वॉशरूम को डिज़ाइन किया गया है। ये इसका सीलिंग डिज़ाइन देख लें। फ्लोरिंग पूरे घर में तुर्किश और स्पेनिश टाइल्स का यूज़ किया गया है। यहाँ राइट और लेफ्ट साइड पे वार्डरोब को डिज़ाइन किया गया है। यूवी शीट का टेक्सचर देख लें आप। कैबिनेट को ओपन करते ही ऑटोमेटिक लाइट्स।
और फर्दर इस बाथरूम की अगर बात की जाए तो यहाँ राइट साइड पे जकूजी को फिक्स किया गया है, उसके आगे शावर एरिया है, जबकि यहाँ लेफ़्ट साइड पे काफ़ी बड़े इलेक्ट्रिक मिरर को प्लेस किया गया और उसके नीचे आप देख सकते हैं बहुत ही खूबसूरती से बनाई गई वैनिटी। और यहाँ सामने अगेन वॉल फिटेड कमोड। पूरे घर में जितनी भी वॉशरूम एसेसरीज़ हैं उन सब के लिए केल कंपनी की वॉशरूम एसेसरीज़ का यूज़ किया गया है। हायर कंपनी का अगेन डीसी इन्वर्टर एसी। ये सामने वॉल का डिज़ाइन भी देख लें आप। पूरे घर में टोटल 13 हायर कंपनी के डीसी इन्वर्टर एसीज को इंस्टॉल किया गया है। और इधर राइट साइड से आप इस घर के जो ओपन स्पेस है उस एरिया की एक्सेस ले सकते हैं। ये फ्लोरिंग देख लें, बिल्कुल सामने राइट और लेफ्ट साइड पे सिटिंग प्लेस को डिज़ाइन कर दिया गया है। इधर से भी आप लॉबी का व्यू देख सकते हैं। और यहाँ से फर्दर मैं आपको लेके चलूँ तो टीवी लाउंज की बैक साइड पे फर्स्ट फ्लोर का बेडरूम नंबर 2 है। बिल्कुल सामने बेड वॉल है ये इस बेडरूम की, और ये है सीलिंग डिज़ाइन। ये नीचे फ्लोरिंग देख लें। और ये है मीडिया वॉल। मीडिया वॉल पे अगेन पूरी वॉल पे इंपोर्टेड वॉलपेपर की फिक्सिंग। और यहाँ पे अटैच वॉशरूम को डिज़ाइन किया गया। आप इस वॉशरूम में जैसे एंटर होते हैं बिल्कुल सामने और यहाँ राइट साइड पे वार्डरोब को डिज़ाइन किया गया है।
जबकि यहाँ लेफ़्ट साइड पे जकूजी को प्लेस किया गया है। ये सीलिंग डिज़ाइन है और यहाँ सामने खूबसूरती से बनाई गई वैनिटी, उसके ऊपर मिरर और सामने यहाँ लेफ़्ट साइड पे कमोड और ये है शावर एरिया इस वॉशरूम का। ऊपर आप देख सकते हैं रेन शावर और ये फ्लोरिंग है। आप इस बेडरूम से जैसे बाहर आते हैं बिल्कुल सामने यहाँ पे फर्स्ट फ्लोर का बेडरूम नंबर 3 है, जिसमें आप जैसे एंटर होंगे बिल्कुल सामने बेड वॉल है इस बेडरूम की और ये सीलिंग डिज़ाइन है और ये है मीडिया वॉल इस बेडरूम की। एक और चीज़ मैं बता देता हूँ कि इस घर का जो ये पैनल है इसको आप रिमोट कंट्रोल के ज़रिए भी कंट्रोल कर सकते हैं कंप्लीट। सिर्फ बटन के यूज़ से लाइट्स को ऑन और ऑफ किया जा सकता है। मीडिया वॉल और ये है अटैच्ड वॉशरूम, जिसमें आप जैसे एंटर होते हैं राइट साइड पे वॉल फिटेड कमोड है, उसकी बैक साइड पे शावर एरिया है। रूफ पे आप देख सकते हैं राइट साइड पे एग्जॉस्ट फैन और लेफ्ट साइड पे रेन शावर को फिक्स किया गया है और इधर सिटिंग प्लेस को भी डिज़ाइन कर दिया गया है। बहुत ही एलिगेंट और खूबसूरती से थीम्स को डिज़ाइन किया गया जितने भी वॉशरूम्स हैं। और इधर बिल्कुल सामने आप देखेंगे तो ये वैनिटी है और उसके ऊपर अगेन इलेक्ट्रिक मिरर आ जाता है ओवल शेप में, जबकि इस वॉशरूम में एंटर होकर लेफ़्ट साइड पे वार्डरोब को डिज़ाइन किया गया है। और इस बेडरूम से आप अपने ओपन स्पेस की एक्सेस भी ले सकते हैं। ये है फर्स्ट फ्लोर का किचन, बर्नर, किचन हुड, यहाँ पे वॉश बेसिन और ये कैबिनेट्स आप देख सकते हैं। किचन की बैक स्पेस पे आपको यहाँ पे ओपन स्पेस मिल जाती है, जिसको आप अपनी नीड के अकॉर्डिंग लॉन्ड्री एरिया बनाना चाहें या जिस मर्ज़ी तरह से इस चीज़ को यूज़ करना चाहें यूज़ कर सकते हैं। और यहाँ पे स्टेयर्स को प्लेस कर दिया गया जहाँ से आप अपने ओपन स्पेस की एक्सेस ले सकते हैं। फाइबर के शेड को भी लगाया गया यहाँ पर।
ये सीलिंग डिज़ाइन, सामने अगेन आप देख लें वॉल शैंडलियर सेंटर में। तो व्यूवर्स, इसी के साथ इस घर के ग्राउंड और फर्स्ट फ्लोर का ओवरव्यू कंप्लीट होता है। अब मैं आपको लेके चलता हूँ इस घर के बेसमेंट के एरिया की जानिब, जहाँ पे एक बहुत बड़ा और खूबसूरती से बनाया गया हॉल है, एक बेडरूम है, किचन है और उसी के साथ आपको स्टोर रूम और एक पाउडर रूम भी मिल जाता है। एक बार लॉबी का मैं यहाँ से भी आपको व्यू दिखा देता हूँ। ये बेसमेंट की स्टेयरकेस, इधर से अगेन आप अपने कार पोर्च का व्यू देख सकते हैं। बेसमेंट की स्टेयर से आप जैसे ही नीचे उतरते हैं, बिल्कुल सामने बेसमेंट का बेडरूम है। ये सीलिंग डिज़ाइन, बिल्कुल सामने इंपोर्टेड वॉलपेपर की फिक्सिंग, ये बेड वॉल, यहाँ पे भी complete flooring super glossy wooden की की गई है। और ये है सामने मीडिया वॉल। मीडिया वॉल की राइट साइड पे ओपन एयर की वेंटिलेशन के लिए और लाइट पर्पस के लिए स्पेस को डिज़ाइन किया गया है। और ये है अटैच्ड वॉशरूम, जिसमें एंटर होकर लेफ्ट साइड पे केल कंपनी का वॉल फिटेड कमोड है, उसके बैक साइड पे शावर एरिया है। ये इसका सीलिंग डिज़ाइन, ऊपर आप देख लें रेन शावर। जैसा कि मैं बता चुका हूं कि पूरे घर में केल कंपनी की वॉशरूम एसेसरीज का यूज़ किया गया है। और इस वॉशरूम में एंटर होकर बिल्कुल सामने वैनिटी है और उसके ऊपर मिरर को डिज़ाइन किया गया है, जबकि राइट साइड पे वार्डरोब्स हैं इस वॉशरूम की। फर्दर मैं आपको लेकर चलूँ तो ये है बेसमेंट का किचन, जिसमें अगेन बर्नर, उसके ऊपर किचन हुड, राइट साइड पे वॉश बेसिन और ये कैबिनेट्स हैं। बिल्कुल सामने हॉल आ जाता है, लेकिन उससे पहले मैं आपको दिखा देता हूँ राइट साइड पे ये स्टोर रूम है। काफ़ी स्पेशियस और बड़ा सा स्टोर रूम है। और ये आप देख सकते हैं कि स्टेयर्स के नीचे के एरिया को किस तरीके से डिज़ाइन किया गया है। ये भी UPVC का डोर बनाया गया है, जहाँ से आप बैक साइड की एक्सेस ले सकते हैं। और ये है दूसरा पाउडर रूम, जिसमें बिल्कुल सामने वैनिटी है, उसके ऊपर मिरर, यहाँ राइट साइड पे exhaust fan, again wall fitted commode. और ये है बहुत ही बड़ा और ख़ूबसूरती से बनाया गया काफ़ी बड़ी सिटिंग प्लेस। ये मैं आपको दिखा देता हूँ। ये इसका सीलिंग डिज़ाइन और ये सेंटर में लगाया गया शैंडलियर। राइट साइड पे मीडिया वॉल।
और यहाँ पे जो बहुत ही यूनिक सा फीचर और बहुत ही खूबसूरती से बनाई गई चीज़ है, बेसमेंट में आपको इस हॉल के बिल्कुल साथ यहाँ पे वाटरफॉल मिल जाता है और उसी के साथ काफ़ी ज़्यादा स्पेस यहाँ पे छोड़ी गई है जिसको आप अपनी नीड के अकॉर्डिंग यूज़ कर सकते हैं। ये सीलिंग डिज़ाइन देख लें। एक चीज़ वाकई ही यहाँ पे आके फ़ील होती है कि आप नीचे बेसमेंट में खड़े हुए हैं, लेकिन बिल्कुल भी फील नहीं होता कि आप बेसमेंट में हैं। और यहाँ पे सिंथेटिक ग्रास का यूज़ किया गया है और वाटर पंप को भी यहाँ पे फिक्स कर दिया गया है। बिल्कुल सामने और राइट साइड इस हॉल में दो एसी इंस्टॉल किए गए हैं और यहाँ पे भी जगह छोड़ी गई है। तो व्यूवर्स, इसी के साथ इस घर के ग्राउंड फ्लोर, फर्स्ट फ्लोर और बेसमेंट एरिया का विजिट कंप्लीट होता है। अब मैं आपको लेके चलता हूँ इसके सर्वेंट क्वार्टर की जानिब, जिनको राइट साइड पे बेसमेंट में ही डिज़ाइन किया गया है, जहाँ पे दो सर्वेंट क्वार्टर हैं, उनके साथ एक वॉशरूम है और मिनी किचन की स्पेस को छोड़ा गया है वहाँ पर, और एक स्टोर रूम को भी डिज़ाइन किया गया है। कार पोर्च के बिल्कुल साथ ही आप गैलरी एरिया में जैसे एंटर होते हैं, यहाँ लेफ्ट साइड पे सर्वेंट क्वार्टर्स को डिज़ाइन किया गया है। चूँकि नीचे फैमिली रह रही है इसलिए अभी मैं आपको विजिट नहीं करवा सकता हूँ। और ये किचन का रास्ता है गैलरी एरिया से, दो फुल साइज़ गीज़र और सिक्योरिटी कैमरास को भी इंस्टॉल किया गया पूरे घर में। ये वॉल डिज़ाइनिंग और ये बेसमेंट का एरिया है। इस घर का जो आउटर है वहाँ पे आप देख सकते हैं रॉक वॉल का यूज़ किया गया है और ये कम्प्लीटली डिज़ाइंड गैलरी वॉल।
तो व्यूवर्स, इसी के साथ इस घर का ओवरव्यू कंप्लीट होता है। इस घर की जो डिमांडिंग प्राइस है वो 12 करोड़ रुपए है। 12 करोड़ रुपए इस घर की डिमांड है। प्राइस इसके नेगोशिएबल है। इसके अलावा फर्दर इन्फॉर्मेशन के लिए आप दिए गए नंबर पर रब्ता कर सकते हैं। वीडियो देखने वालों से रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें ताकि इन फ्यूचर भी आपको मज़ीद खूबसूरत घरों की वीडियोस मिलती रहें। बहुत शुक्रिया।